दोस्तो नमस्कार एक बाद फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल अनुवांश्टीन पर मैं हूँ अनुद सर्मा और आज मैं लेकर आया हूँ एक नया वीडियो जिसमें मैं बताऊंगा आपको कि धान की फसल में अधिक कल्ले लेने के लिए क्या करना चाहिए दोस्तो आप ल की लोगों ने इसके साथ में डाला है मां को राइज़ा by फर टिलाइजर है रहा मायको राज़ा विवा ईसाप से मिलता है एक-ड में इसकी मात्रा पर्याप्त रहती है इसका soil treatment भी कर सकते हैं फसल लगाने से पहले लास्ट जुताई के टाइम पर है इसको हम लोग बायो फर्टिलाइजर को बर्मी कंपोस्ट या किसी मिट्टी में मिलाकर खेत में छिड़काओ कर दें उसके बाद जुताई कर दें दान की फसल की बात करें तो हम लोग इसको रुपाई के समय डाल सकते हैं और दूसरी डोज इसकी डालेंगे हम लोग रुपाई के 10-15 दिन बाद तो दोस्तो हमारे धान में 15 दिन हो चुके हैं रुपाई के 10 दिन हो चुके हैं 10-15 दिन हो चुके हैं तो हम लोगो ने इसमें डेपी बगर डाल चु देखो दोस्तों इससे टिलर की संक्या बढ़ेगी पौदे की जड़ का विकास होगा जड़ दूर तक जाएगी तो न्यूट्रियंट्स बगएरा वह ज्यादा से ज्यादा एब्जॉब कर पाएगी और टिलर की संक्या बढ़ जाएगी जिससे अधिक बालियां मिलेंगी लोग हमारे चैनल पर बने रहा है चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी नई नई जानकारी के लिए वीडियो देखते रहा है चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें दोस्तों में सेर करें ताकि यह जानकारी आन लोगों को भी मिल सके दोस्तों यह बर्मी कमपो से खरीद कर अपने घर में इसकी मात्रा को कैसे बढ़ाएंगे इसके बारे में बताएंगे लेकिन दोस्तों जब 100 लाक आएंगे तो ही हम वीडियो बनाएंगे दोस्तों धन्नबाद नमस्कार